ये राजमा है और चना के दाल मैंने फुला के रखी थी रात भर और अब मैं कुकर में डाल दी हूँ, पानी डाल दी हूँ, साथ में आलू है, नमक और हल्दी डाल के इसको उबालूँगी। जब तक वो उबल रहा है तब तक मैंने इधर प्याज छील लेती हूँ और काट लेती हूँ, लहसुन, अदरक कद्दूकस कर लूँगी अदरक को, लहसुन को काट लूँगी और टमाटर को काट लूँगी। तो नमस्ते दोस्तों, मैं आराधना और आप लोगों को Mera parivar चैनल में स्वागत है। तो मैं आज बनाने जा रही हूँ राजमा राजमा चावल बनाऊँगी। तो मैं राजमा बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कर दीजिएगा और नया देख रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मेरे ये बन गया मतलब उबल गया है, सीज गया है। मैं मैसर से दाल मैसर से उसको मैश कर ले, ले लूँगी और इधर कढ़ाई गरम हो गया है मेरे तो मैंने तेल डाल दिया, सरसों तेल डाली हूँ और ये जीरा फ़ोरन डाल रही हूँ। जीरा जब तड़कने लगेगा तो मैंने प्याज डाल दिया और प्याज को लाल करके फ्राई करना है। देखो दोस्तों, प्याज लाल फ्राई हो गया है करीब करीब। अब मैं इसमें डालूँगी ये जो कद्दूकस कर रखी हूँ अदरक, टमाटर, हरी मिर्ची, लहसुन सब काट के रखी हूँ, उसको डाल दिया और डाल के इसको इसमें नमक डाल दिया ताकि टमाटर अच्छा से गल जाए और धनिया पाउडर डाल दिया हूँ, हल्दी डाल दूँगी एक चम्मच और डाल के इसको अच्छा से फ्राई करूँगी। लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया एक चम्मच। लाल मिर्च पाउडर डाल के भी अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल के ताकि जले ना, तो इसको अच्छा से फ्राई करूँगी। तो दोस्तों कुछ देर फ्राई करने के बाद ये देखो, ये मैंने चना मसाला था थोड़ा सा तो मैंने डाल दिया और ये आमचूर पाउडर ये इसको भी डाल दिया हूँ। तो इसको अच्छी तरह से फ्राई करूँगी। और दोस्तों करीब करीब फ्राई हो गया है, देखो कलर चेंज हो गया है, कितना अच्छा कलर आया है। तो मैंने इसमें जो मैश करके रखी थी राजमा, चना और आलू, उसको डाल दी हूँ। इसको अच्छे तरह से बहुत देर तक पकाऊँगी और स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी। नमक डालने के बाद इसको चला के अच्छी तरह से मिला लूँगी और अच्छी तरह से इसको पकाऊँगी। दोस्तों बहुत देर तक पकाऊँगी, ये ढक के पकाई थी बहुत देर तक, तो मेरे राजमा बन गया। तो कैसा लगा आज के वीडियो यहीं तक, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।